Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस ये कार्ड cardigan बता रही हूँ मैं, इसका ये पीछे का पार्ट है, इसको मैंने आगे के दोनों पार्ट बता दिए। आज मैं आपको इसमें मुड्डे की कटाई करना बताऊंगी और गले की कटाई मैं करके दिखाती हूँ। पहला फंदा हम उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। ये एक, हम इसमें पाँच चार तीन दो की एक की कटाई करेंगे। ये दो, ये तीन और ये चार और ये पाँच। ये पाँच हमारे घट गए हैं। देखिए ये मेरी घटाई हो चुकी है। ये हमने उल्टा ही बुनना है और फिर फंदे घटाते जाना है। आगे हम जैसे डिज़ाइन भी एडजस्ट करते जाएंगे इसमें। यहाँ पे मैं इनको ऐसे ही बना लूँगी क्योंकि हमारा इस साइड से फंदे घटते जा रहे हैं तो ये डिज़ाइन बंद होता जाएगा हमारा, इसलिए आगे से मैं डिज़ाइन एडजस्ट करूँगी इसमें। ये फंदा भी उल्टा ही बनाऊँगी। ये यहाँ पे ये घटते थे हमारे, लेकिन मैं तीन का एक होता था, अब मैं यहाँ पे दो का एक ही करूँगी क्योंकि इस साइड से हमारी जाली नहीं बढ़ रही है, एक ही साइड से जाली बढ़ेगी, इस साइड से फंदे बढ़ेंगे तो इसी साइड मैंने घटा रखा है। ये फंदा सीधा और यहाँ पे हम जाली बढ़ाएंगे। जो फंदा हमने इधर घटाया है वो यहाँ पे बढ़ जाएगा। देखिए यहाँ जाली डाली, ये वाला फंदा मेरा इधर बढ़ गया। इधर हमने जाली नहीं डाली इसलिए मैंने घटाया नहीं, इसलिए नहीं तो तीन का एक करते हैं यहाँ पे, मैंने दो का एक ही करा अभी। इसी तरह हम डिज़ाइन एडजस्ट करते हुए पूरी सिलाई बना लेती हूँ मैं। इस तरह मैंने देखिए पूरा बना लिया है। नीचे से ये वाला डिज़ाइन मैंने आपको पहले बता रखा है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः डिज़ाइन के बाद मैंने इसमें मुड्डे की कटाई कर रखी है। आप नाप के भी हाथ से भी नाप सकते हैं या दो सिलाई से करके, दो सिलाई पूरी करने के बाद हम मुड्डे की कटाई करते हैं, या आपको जितनी भी लंबी स्वेटर चाहिए उस हिसाब से आप घटा सकते हैं। ये लास्ट में आ गई हूँ मैं, या हाथ से नाप के दो बेद, चार उंगली, छः उंगली, जितनी भी लंबी स्वेटर चाहिए उस हिसाब से करते हैं इसको। ये बैक सिलाई में अब उल्टे में हम कटाई करेंगे। इस साइड में हमको पाँच ही घटाने हैं, एक और ये दो, तीन और ये चार और ये पाँच। पाँच की कटाई हो गई है। ये जो जैसे दिख रहा है बाकी हमको बैक से जो सीधे दिख रहे हैं हमको उनको सीधे बनाएंगे, जो उल्टे दिख रहे हैं उल्टे। इसी तरह मैं पूरी बैक सिलाई बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। ये लास्ट में देखिए यहाँ पे आ गई मैं उल्टे सिलाई में। एक फंदा हम लास्ट वाला बुनेंगे नहीं, इसको बिना बुने ही उतार देंगे। यहाँ पे आ गए हम, पहले ये वाला फंदा, उतर लिया, फिर हम इसमें चार कटाएँगे। एक, दो, ये तीन और ये चार। चार की कटाई पूरी होगी पाँच और ये चार की कटाई हमारी इस साइड पूरी होगी पाँच, चार, तीन, दो, एक। इस तरह हमें इसको घटाना है। और आगे फिर जैसा डिज़ाइन है आपका, जैसा भी है आप उसी तरह बनाते जाइए। मेरा ये डिज़ाइन है तो मैं इसको कंटिन्यू करूँगी। ये वाला डिज़ाइन मैंने आपको पहले बता रखा है, अगर आपने नहीं देखा तो लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी मैं। ये यहाँ पर बढ़ गया ये वाला फंदा, बाकी मैं बना लेती हूँ लास्ट तक, फिर दिखाती हूँ। देखिए मैं इस साइड आ गई हूँ उल्टे वाले में, यहाँ पे भी हमको चार ही फंदे घटाने हैं। इसको एक बुनेंगे और उसके ऊपर से दूसरे फंदे को पलट देंगे। दो, ये तीन, ये चार। इसी तरह हम ये पाँच चार की यहाँ पे इस साइड भी घटाई पूरी होगी। बाकी हमको इस बैक सिलाई में जो जैसे दिख रहा है वैसे ही बनाना है। मैं इसी तरह पूरी सिलाई बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको, पूरी बना लेती हूँ। देखिए ये फिर से मैं इस सीधी साइड में आ गई हूँ। ये फंदा हम बिना बुना उतार देंगे। इसको दोनों साइड से हमें बिना उतारे बुनाई उतारना है, जो लास्ट का फंदा होगा। इससे हमारी अच्छी सी शेप आती है मुड्ढे की कटाई में। एक, चार, पाँच, चार हो गया, अब तीन की होगी, दो और ये तीन, चार, तीन की कटाई पूरी होगी है। बाकी हमको जैसे डिजाइन एडजस्ट करते हुए आगे जाना है। अब यहाँ पे हम, अब इस साइड से हम फंदे हमारे घट जाएंगे अगली बार, तो इस साइड में जाली हुई नहीं डालूंगी, जाली बंद कर दूंगी, नहीं तो हमारे फंदे बढ़ जाएंगे। तो इसलिए मैं ये फंदे इस बीच के सारे सीधे बुनूंगी, उस साइड को हम जाली डालेंगे। ये देखिए यहाँ पे आ गई हूँ मैं। अब यहाँ पे हम जाली डालेंगे क्योंकि इस साइड से हमारा घटेगा फंदा। ये एक फंदा उल्टा बुनेंगे और ये वाला फंदा तीन का एक कर देंगे यहाँ पे।
बाकी इस साइड भी एक फंदा उल्टा, बाकी जैसा डिज़ाइन है मैं आगे इसी तरह कंटिन्यू करती हूँ, फिर बना के दिखाती हूँ। यहाँ पे तीन का एक होगा। इसी तरह देखिए नीचे से इस तरह दिखता है हमारा डिज़ाइन है बहुत सुंदर डिज़ाइन लगता है ये। इसी तरह मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। देखिए लास्ट में आ गई हूँ, ये फंदा भी हम बिना बुने उतार लेंगे इस तरह। अब ये उल्टी सिलाई से हमारी तीन की कटाई होगी यहाँ पे। एक, दो और ये तीन। तीन की कटाई होगी, पाँच, चार, तीन और फिर दो, एक। अब इतनी कटाई हमारी बच गई है। अब ये बैक सिलाई में जो जैसे दिख रहा है हमें वो फंदा वैसे ही बनाना है। इसको मैं इसी तरह पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। मैं सीधी सिलाई में आ गई हूँ, ये फंदा मैंने बिना बुना उतार लिया है। अब ये वाले फंदे को धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब इस बार हमारी दो की कटाई, दो और एक की कटाई बची है, तो दो फंदे कटेंगे, एक घट गया, ये दो घट गया, ये पाँच, चार, तीन, दो। अब एक लास्ट की कटाई बचेगी। इसी तरह बाकी मैं आगे पूरा इनको सीधे सीधे ही बनाऊंगी, क्योंकि यहाँ पे हमारा अभी जब ये पूरा घट जाएंगे उसी के बाद हम डिज़ाइन दोबारा से एडजस्ट करेंगे जितने फिर फंदे हमारे बचेंगे। इसलिए मैं अभी इनको सीधे सीधे बना लेती हूँ। और यहाँ पे ये लास्ट में एक जाली बनेगी और इस बार हमारा ये डिज़ाइन भी पूरा हो जाएगा। तो इसमें सारे फंदे हमारे जब डिज़ाइन पूरा होता है ये वाला तो सारे फंदे सीधे आएंगे। यहाँ पे तीन का एक हो जाएगा, बैक से पूरा उल्टा और फ्रंट से पूरी सीधी आती है सिलाई जब लास्ट वाली होती है। ये देखिए एक डिज़ाइन हमारा पूरा हो चुका है ये वाला। अब यहाँ पे हम जाली डालेंगे, आगे मैं बना लेती हूँ पूरा, फिर दिखाती हूँ। अब यहाँ पे के घटाएंगे, उस साइड मैंने घटा लिया है। अब मैं फिर से सीधी साइड में आ गई, वो नहीं दिखाया मैंने। उस साइड भी हमको दो ही घटाने थे, अब इस साइड हम एक घटाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। अब इसमें एक घटा दिया हमने। अब ये इस साइड की हमारी पूरी कटाई पाँच चार तीन दो एक की पूरी हो चुकी है। अब इसके बाद हमें ये डिज़ाइन भी पूरा हो गया। अब दोबारा से हमारा डिज़ाइन डलेगा तो हम एडजस्ट करेंगे। देखिए ये यहाँ पे हमारी दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे हमारे उल्टे आएंगे और यहाँ पे ये दो का एक होगा और ये तीन फंदे सीधे आएंगे हमारे। हम इसी हिसाब से डिज़ाइन एडजस्ट करेंगे अब इसमें, क्योंकि अब हमारा कोई भी फंदा घटेगा नहीं। यहाँ पे इनको दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे।
और ये चार और ये पाँच पाँच फंदे उल्टे हो गए हैं यहाँ पे। अब धागा पीछे करेंगे, ये तीन दो पाँच हो गए। अब ये जो जिसमें हमने पहले तीन का एक कर रहे थे वहाँ पे हमारी डबल जाली आ जाती है, डिजाइन शिफ्ट होता है हमारा। और जहाँ पे जाली बना रहे थे वहाँ पे घटेंगे हमारे फंदे। ये यहाँ पे ये फंदा सीधे करते हुए डबल जाली और फिर से पांच फंदे उल्टे, और फिर से ये पांच फंदे उल्टे हो गए हैं। अब यहाँ पे तीन का एक होता है। इसी तरह हमारा ये डिज़ाइन पड़ता है। अब इस साइड भी हमारे पांच उल्टे आएंगे और इसी तरह मैं इसको पूरा लास्ट तक बना लेती हूँ, फिर दिखा। देख फ्रेंड्स, मैं लास्ट पे आ गई हूँ। इसी तरह बनाते हुए यहाँ पे भी हम दो का एक करेंगे और ये फंदे तीन का एक करके फिर पांच फंदे यहाँ से उल्टे बनेंगे हम। अब यहाँ पे हमारी जाली डलेगी लास्ट में। जाली नहीं, सॉरी, घटेंगे वहाँ पे भी। अब इस साइड से हमें एक फंदा घटाना भी है हमारा, क्योंकि पाँच चार तीन दो की लास्ट में इस साइड एक फंदा बच गया था घटाना, तो उसको मैं घटा लेती हूँ। ये देखिए इतना मैंने बना लिया है घटा के ऊपर, इतना मैंने बनाया। आप इस तरह हाथ से भी नाप सकते हैं या फिर उससे भी। देखिए इतना मैंने इतनी लंबाई इसकी कर दी है। अब हम इसको इसके पीछे के गले की कटाई करेंगे इसमें, क्योंकि मैंने जितनी लंबाई चाहिए थी ये आठ दस इंच तक आप इसको बना सकते हैं पूरी गोलाई बना के। तो इसमें मैं अट्ठाईस फंदे रखूँगी कंधे में। आप अगर बड़े उसके बना रहे हैं तो अट्ठाईस तीस इस हिसाब से रख सकते हैं। मैंने अट्ठाईस फंदे रखे हैं तो अट्ठाईस फंदे मैं पहले बुन लेती हूँ। जैसा हमारा डिज़ाइन है उसी तरह बनाते हुए मैं अट्ठाईस फंदे इसमें बुन दूँगी।
फिर हम गले की कटाई करेंगे इसमें, पीछे की गले की, क्योंकि अच्छी शेप आती है अगर हम मुड्डे छोड़ने, जब आपको मुड्डे की कटाई पूरी हो उससे पहले आप लंबाई बनाने से पहले चार या छः सिलाई पहले आप इसको कर देना। यहाँ से देखिए दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस, अट्ठाईस फंदे मेरे इसमें पूरे हो गए। बाकी ये मेरे गले के बीच के फंदे हैं। इस साइड के मैंने मुड्डे छोड़ दिए हैं, उस साइड शोल्डर जोड़ दिया है। अब इसको हम एक और ये दो और ये तीन सेम करना है जैसे हमने पहले घटाए थे, बुनते हुए घटाते जाना है। और ये तीन, तीन ही हो गए, दो चार, इसमें टोटल मेरे थर्टी सिक्स फंदे हैं। जरा गिन के बता देती हूँ मैं आपको। इसमें तो टोटल मेरे पीछे के पल्लू में थर्टी सिक्स फंदे थे। इनको मैं थर्टी सिक्स फंदे घटा लूँगी। अट्ठाईस मैंने इस साइड रखे हैं, अट्ठाईस उस साइड। ये फंदे मैं पूरे इसी तरह एक बुनूँगी, एक के ऊपर पलटते हुए पूरे इस, इस तरह मैं सारे फंदे घटा लूँगी। सेम ही करना है। इस तरह घटाते हुए मैं लास्ट तक आती हूँ, फिर दिखाती हूँ। ये देखिए मैं लास्ट में आ गई हूँ। ये सारे फंदे मैंने बंद कर दिए इस साइड से। अभी इसको भी हम इसी तरह उसके ऊपर से पलट देंगे और ये धागा तोड़ देंगे, यहाँ पे गांठ लगा देंगे। और इस साइड मैंने शोल्डर जॉइंट कर दिया है। इस साइड मैं आपको बताऊंगी shoulder joint karna. तो shoulder joint कर, ये बटन पट्टी है, ये बटन पट्टी को हम ये बीच गले के बीच सेंटर तक लाएंगे बनाते हुए दोनों साइड से, फिर यहाँ पे जोड़ देंगे इसको। इस साइड की मैंने बना दी, इस साइड की भी बनानी है। तो ये मेरी मुट्ठी की ये पूरा हो गया इसका। अब मैं इस साइड आ गई हूँ। अब ये, ये हमको चार या छः सिलाई ऊपर बनानी है अभी, तब हमारी ये गले की अच्छी सी शेप आती है। मैं इसमें थोड़ी कम रह गया है अभी, मेरा पूरी नहीं बनाई थी मैंने, जितनी भी लंबाई चाहिए थी थोड़ी कम बनाई थी, इसलिए मैं छः सिलाई और बना लूँगी। इसी तरह डिज़ाइन एडजस्ट करते हुए छः सिलाई बना लूँगी मैं पूरे ऊपर। फिर मैं shoulder joint karna बताऊँगी आपको। इसी तरह ये धागा पहले का जो हमने तोड़ रखा था उसको भी साथ साथ लपेटते हुए जाएंगे। जॉइंट किया था यहाँ पे हमने, तो मैं इसी को इस तरह बना लेती हूँ।
देखिए यहाँ पे हम जाली डालेंगे। हमें डिज़ाइन भी एडजस्ट करते जाना है और इसमें मैं चार छः सिलाई बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ बना के। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने गले की कटाई कर दी है पूरी। ये पी, पीछे से नीचे से है। ये देखिए इस तरह अच्छे से सेब आ जाती है हमारी। जब हम गंडा जोड़ेंगे तो अच्छे से गला बैठ जाएगा। इस साइड मैंने जोड़ दिया है, इस साइड का मैं shoulder joint karna आपको बताऊंगी। एक बार नाप के दिखा देती हूँ मैं आपको। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने टोटल इसमें दस इंच की इसकी हमारी लंबाई बना रखी है पूरी गोलाई से सही। तो अब मैं आपको shoulder joint karna बताऊंगी। ये देखिए ये मेरे आगे के पार्ट हैं दोनों, ये एक उल्टी साइड आ रहा है तो मैं एक साइड सिलाई इसको बना लेती हूँ और फिर ये दोनों एक ही साइड से आने चाहिए, दोनों सीधे साइड हमारे अंदर को होनी चाहिए, उल्टी साइड बाहर को, तब हम इससे जोड़ेंगे। मैं इसको बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। इसको मैं पूरे उल्टी उल्टी ही बना लूँगी। लास्ट सिलाई है क्योंकि हमको यहाँ पे शोल्डर ही जॉइंट करना है, तो मैं इसको पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बना लेती हूँ। देखिए हमारे ये पल्ले जी के उल्टे साइड बाहर को है और सीधी साइड अंदर को, तो मैं अब इसको आपको जॉइंट करके दिखाती हूँ। ये देखिए ये दोनों साइड अंदर को है हमारी सीधी और उल्टी साइड बाहर को। अब हम यहाँ से दो सिलाई मैंने ले ली है, एक हम तीसरी सिलाई लेंगे। अब ये मैं बटन पट्टी के फंदे हैं हमारे, पहले इनको मैं एक सिलाई में उतार लेती हूँ पूरे, तब उसके बाद हम shoulder joint करेंगे, क्योंकि मेरे ये पहले आ रहे हैं शोल्डर से पहले ये बटन पट्टी के फंदे हैं, तो मैं इनको उतार लूँगी दूसरी सिलाई में। उसके बाद ही हम इसमें मेरे सोलह सत्रह फंदे जितने भी हैं सब उतार लेंगे। टोटल अट्ठाईस फंदे ही रखने हैं हमने कंधे में, तो अट्ठाईस फंदे रखेंगे, बाकी फंदे मैं इस सिलाई में उतार दूँगी। उसके बाद हम shoulder joint करेंगे। देखिए अब मैंने ये उतार दिए हैं। अब एक तीसरी सिलाई लेंगे और ये देखिए एक ये सामने की ये वाले फंदे और ये दोनों फंदों में हम एक साथ सिलाई डालेंगे, एक इस तरह, एक इस सिलाई का, एक उस सिलाई का। देखिए ये दोनों का इस तरह, पहले इसमें डाला फिर इसमें, दोनों फंदों में मैंने सिलाई डाल रखी और एक साथ निकाल देंगे, दोनों को छोड़ देंगे। फिर सेम ही करेंगे, एक इस साइड का लेंगे, एक इस साइड का, और ये दोनों को छोड़ देंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से पलट देंगे। फिर एक इस साइड का और एक इस साइड का, दोनों को लेंगे और ये पलट देंगे। बहुत इजी तरीका है, आसानी से होता है, इसमें कोई भी फंदा छूटना नहीं चाहिए आपका। दोनों साइड से एक एक फंदा लेंगे हम और एक साथ बुन देंगे दोनों को, और फिर उसको बुन के इसमें पलट देंगे हम। दोनों को एक साथ लेंगे और इस तरह जॉइंट कर देंगे। और इसी तरह एक इधर एक इधर से लेके इसी तरह मैं सारे फंदे इनको जॉइंट कर लूँगी। इसी तरह लास्ट यहाँ तक बना लेती हूँ, फिर दिखा, देखिए मैं लास्ट में आ गई हूँ सारे जॉइंट करके मैं ये चार फंदे बचे हैं तो इनको भी हम घटा देंगे। ये लास्ट के दो फंदे बचे हैं, एक इससे आई हूँ, एक दोनों में एक साथ सिलाई डालेंगे और ये पूरी हमारी फंदे शोल्डर जॉइंट हो चुके हैं। अब ये धाई देखिए कितना सफाई से आया है, बिल्कुल कहीं कोई फंदा नहीं छूटा है हमारा। देखिए अब इस धागे को तोड़ देंगे और
ये धागा तोड़ देंगे। देखिए मैंने ये पूरा बन चुकी है हमारी ये cardigan. अब ये मैं बस मेरे को गले में जो पट्टी जोड़नी बाकी है, ये पूरी बाकी शोल्डर बना ये ये देखिए ये कंधे की हमारी अच्छे से सफाई आई है। और इसको हम बटन पट्टी को या गले के बीच सेंटर तक बना लेंगे, जैसे मैंने इसको बना रखा है बीच सेंटर तक, दोनों को बीच में ला के वहाँ पे जॉइंट कर देंगे। इस तरह से लेगा हमारा ये। और यहाँ पे मैं इतना बना लेती हूँ इसको भी, फिर यहाँ पे जोड़ना आपको दिखाऊंगी। देखिए ये मैंने दोनों बना लिए हैं इतना ही। अब इसको मैं जॉइंट करूँगी। देखिए जिस तरह हम सिलेंगे उसी तरह हम चेक कर लेंगे, उसी हिसाब से हम जोड़ेंगे। देखिए ये उल्टा सीधा साइड अंदर को है, उल्टी साइड बाहर को है, ये दोनों सिलाई ये यहाँ तक बराबर हो गए हमारे। अब मैं इनको जोड़ दूँगी दोनों में, जैसे हमने शोल्डर जॉइंट करे थे सेम ही उसी तरह धागा भी लपेटते हुए जो छूट रखा है इसे साथ साथ जोड़ते हुए फंदा गिर गया, इसको उठा लेती हूँ। इन दोनों को एक साथ सिलाई डाल के और हम यहाँ दो का एक कर देंगे और ये फंदे को इसके ऊपर से इस तरह पलट देंगे। सेम उसी तरह जिस तरह हमने शोल्डर जॉइंट किए थे उसी तरह इसको भी करना है। इस फंदे को इसके ऊपर से पलट देंगे। इसी तरह जॉइंट करते हुए मैं ये सारे फंदे घटा लेती हूँ, पंद्रह सोलह फंदे जितने भी हैं। बहुत इजी है ये, इसमें कुछ ज़्यादा वो नहीं है, बस इसको ये मेरे पूरा हो चुका है, मैंने बना लिया है। देखिए शोल्डर यहाँ पे जॉइंट कर लिया मैंने बीच में, यहाँ पे ये गले के पीछे आ जाएगा तो दिखेगा नहीं। यहाँ पे हम इस तरह इसको सिल देंगे, अभी सिला नहीं है मैंने। और देखिए कितना अच्छा हमारे गले की शेप भी बहुत अच्छी आ रखी है इसमें, और ये शोल्डर है, डिज़ाइन भी बहुत अच्छा लग रहा है। अब इसमें इसको मुड्डे बनाने हैं और ये करना है। ये बैक है इसका, पूरे में मैंने एक ही जैसा डिज़ाइन डाल रखा है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank.